Hello everyone, I hope you all are doing well and welcome back to my YouTube channel Jha Study Classes. Today in this video we are going to see the solution of question number 24 to 31 of chapter Accounting Ratio. So start with question number 24. Overall इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 23 तक देखा था, जिसके अंदर आपने liquidity ratio and solvency ratio का क्वेश्चन देखा था और हमारा जो 23 नंबर क्वेश्चन था वहाँ से एक्टिविटी रेशियो स्टार्ट हो रही थी, ठीक है। तो सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक जरूर पढ़ना एंड जो मैंने सबसे स्टार्टिंग वाले वीडियो प्रोवाइड किए इस चैप्टर की अकाउंटिंग रेशियो, जिसमें मैंने बताया कि अकाउंटिंग रेशियो है क्या, कितने टाइप्स होते हैं एंड इसकी इंपॉर्टेंट फार्मूला, क्योंकि इस चैप्टर में जो है ना समझने से ज़्यादा ये है कि आपको फार्मूला लर्न होना चाहिए तभी आप बना सकते हो। तो सारे फार्मूला अच्छे से लर्न करना, उसके बाद ही बनाना, क्योंकि मैं बार बार कहती हूँ कि मेरा मोटिव ये नहीं है कि आप आओ और मेरे वीडियो से सोल्यूशन बना लो और हो गया, नहीं, फिर आपको मेरे वीडियो से कुछ समझ में नहीं आने वाला है। पहले आप बुक पढ़ो, उसके बाद खुद से ट्राई करो बनाने को। अगर वहाँ कुछ प्रॉब्लम होता है फिर अगर आप मेरे वीडियो को देखते हो और वहाँ से हिंट लेते हो तभी आपको जो है ना यूजफुल लगेगी ये वीडियो। आई होप कि आप समझ पा रहे हो मैं क्या कहना चाहती हूँ। बुक पढ़ो, खुद से बनाओ, उसके बाद ही हिंट लो मेरे वीडियो से। चलिए देखते हैं क्वेश्चन हमारा ट्वेंटी फोर नंबर क्या है। ये हमारा एक्टिविटी रेशियो चल रहा है ना, तो मैंने आपको बताया था इसमें जो आंसर आती है वो टाइम्स में आती है, ठीक। तो अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में क्या है, ओपनिंग स्टॉक दिया हुआ है, वेजेस दिया है, क्लोजिंग स्टॉक दिया है, सेल्स दिया है, परचेज दिया है, कैरेज इनवर्ड दिया है। इन सबको देखते हुए हमें stock turnover ratio find out करना है। चलिए ट्वेंटी फोर नंबर का सोल्यूशन देखते हैं। तो देखिए ट्वेंटी फोर नंबर में हमें क्या निकालना है, स्टॉक इन्वेंट्री रेशियो या उसे आप टर्नओवर रेशियो बोलिए। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो इसका फॉर्मूला होता है cost of revenue from operation by average stock. तो इसके लिए ये दोनों हमें पहले पता होना चाहिए। तो पहले cost of revenue from operation निकाल लेते हैं, उसके बाद एवरेज स्टॉक निकालेंगे, उसके बाद जो हम रेशियो पूछा है उस चीज़ को डिवाइड करेंगे तो फाइंड आउट हो जाएगा। तो ये रहा हमारा ट्वेंटी फोर नंबर का सोल्यूशन। मैं बार बार कह रही हूँ कि इस चैप्टर में बस इंपॉर्टेंट है तो वो है फॉर्मूला। फॉर्मूला पता है, इट मीन्स दैट कि आप बना सकते हो इजीली सोल्यूशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है। यहाँ पे कुछ मिस्टेक है, आप इसको करेक्ट कर लोगे क्वेश्चन में। कह रहा है सबसे पहला तो ए नंबर है, what is meant by activity ratio, तो आप तो ये तो बुक से लिख ही लोगे। अब जो है बी नंबर ट्वेंटी फाइव का जो बी नंबर है, फ्रॉम द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन आपको कैलकुलेट क्या करना है, इन्वेंट्री रेशियो, ठीक है, inventory turnover ratio find out करना है। दिया हुआ है क्या, यहाँ पे आप करेक्ट करोगे, ये cost of revenue from operation होगा सिक्सटीन लाख, एवरेज इन्वेंट्री दी गई है, और ये जो ग्रॉस लॉस रेशियो फाइव परसेंट है ना, ये नहीं होगा, ठीक है। तो ये दोनों आपको दिया गया है, cost of revenue from operation and average inventory, और ग्रॉस लॉस को आप कट करोगे। चलिए आपके पास तो ये दोनों चीज़ हैं ही, बस डिवाइड करना है। चलिए इसका सोल्यूशन देखते हैं। ये रहा हमारा ट्वेंटी फाइव का सोल्यूशन। ये तो बहुत ही ईजी है, दोनों चीज़ दे दी गई है जो फार्मूला में होता है स्टॉक इन्वेंट्री रेशियो में, बस आपको लिख देना और डिवाइड कर देना है, तो आपका जो है आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव नंबर का।
Now next 26 number, 26 का ए नंबर, टोटल इसमें ए बी एंड सी है। ये बहुत ही गौर से पढ़ने वाला क्वेश्चन है क्योंकि देखिए एनुअल सेल दिया हुआ है आपको, ओपनिंग स्टॉक है आपके पास और ग्रॉस प्रॉफिट 25% तो है, लेकिन किस पे, on cost of goods sold. ध्यान से पढ़ना है यहाँ पे। उसके बाद क्लोजिंग स्टॉक दिया है। जब नॉर्मल ग्रॉस प्रॉफिट देता था ना, तो सपोज that कि एनुअल सेल आपकी 2 लाख है, ठीक है, और सिर्फ लिखता ग्रॉस प्रॉफिट 25, तो आप क्या करते थे 25 बाई 100 कर देते थे, आपका आ जाता था ग्रॉस प्रॉफिट। लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि 25% ग्रॉस प्रॉफिट तो है, लेकिन किस पे, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। तो यहाँ पे आपको डिवाइड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, 2 लाख लिखोगे इंटू 25 बाई 125, ठीक है, क्योंकि कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड पे बोला जो कि इंक्लूड है, तो यहाँ से आपका निकल आएगा 40,000। चलिए अब इसका सोल्यूशन देखते हैं। ये रहा हमारा 26 ए का solution. Cost of revenue from operation निकालेंगे जो कि 2 लाख और माइनस करेंगे जो 40,000 अभी आया, जो मैंने आपको बताया कैसा है उस चीज़ को, और एवरेज स्टॉक निकाल लोगे, ठीक है। उसके बाद स्टॉक टर्नओवर रेशियो जैसे होता है ना फॉर्मूला, उसको रखोगे और डिवाइड करोगे और आपका आंसर आ जाएगा 26 का A number. Now the next question, next है 26 की बी, इंफॉर्मेशन दी गई है, inventory turnover ratio find out करना है। आपको पता ही है बहुत ईजी चैप्टर है, एक ही जैसे क्वेश्चन देते हैं, बस एक दो फिगर इधर चेंज करते हैं। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दी गई है, ओपनिंग इन्वेंट्री दी गई है, क्लोजिंग इन्वेंट्री दी गई है, gross profit 25% on cost of revenue from operation. Normal जो है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन जो है उसी पे निकालना है हमें, ठीक है। तो ये तो नॉर्मल वाला चलेगा। चलिए अब इसका सोल्यूशन देखते हैं। 26 का बी नंबर है, cost of revenue from operation find out करेंगे, वैल्यू दी गई है, लेस करेंगे 40,000। कैसे निकाला है मैंने आपको 26 के ए नंबर में बताया कैसे निकाला है, बस आपको क्वेश्चन अच्छे से पढ़ना है। उसके बाद एवरेज स्टॉक, उसके बाद स्टॉक इन्वेंट्री रेशियो आपको फाइंड आउट करना है। दोनों वैल्यू आपके पास है, cost of revenue from operation यहाँ से आपने फाइंड आउट किया, एवरेज स्टॉक आपने यहाँ से फाइंड आउट किया है, बस इसको लिख के डिवाइड कर देना है। तो ये रहा हमारा 26 का बी नंबर। और याद रखेंगे जो भी इसकी आंसर आएगी ना वो टाइम्स में आती है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है 26 की सी नंबर, कैलकुलेट करनी है इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो। इंफॉर्मेशन दी गई है revenue from operation, gross profit जो है ना यहाँ पे आपकी बुक में मिसप्रिंट हो गया, 20% दिया ही नहीं है, ग्रॉस प्रॉफिट के सामने सिर्फ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन लिखा था, तो आप 20% ऐड कर लोगे। परचेज दिया हुआ है, क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ है, ठीक है। अब चलिए हमें फाइंड आउट क्या करना है, इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो जो अभी तक फाइंड आउट करते आ रहे हैं 24 में, 25 में, 26 में। चलिए इसका देख लेते हैं सोल्यूशन। ये हमारा 26 का सी नंबर का सोल्यूशन है। सबसे पहले आप cost of revenue from operation निकालोगे, जो कि आप लेस करोगे, जो आपकी 20 लाख है उसमें से 4 लाख, और ये कैसे आएगा तो 20% ऑफ कॉस्ट रेवेन्यू, ठीक है, रेवेन्यू जो है ऑपरेशन से आया वो वाला।
उसके बाद आपको क्या करना है ना, ओपनिंग स्टॉक नहीं पता है तो एवरेज स्टॉक निकालने के लिए तो क्लोजिंग एंड ओपनिंग दोनों पता होना चाहिए आपको, लेकिन आपको सिर्फ क्लोजिंग पता है। तो अब जो cost of revenue from operation आया है उसका फॉर्मूला क्या होता है, purchase plus opening stock minus closing stock. वहाँ से आपको ओपनिंग स्टॉक फाइंड आउट हो जाएगा जो कि हमारा two lakh and eighty thousand आएगा। चलिए दोनों स्टॉक की वैल्यू आपके पास है, एवरेज स्टॉक निकालेंगे, उसके बाद इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो का फॉर्मूला पुट करेंगे वैल्यू और हमारा आंसर आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स का सी नंबर। बहुत ही ईजी है, बस आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, फिर क्या ये तो ईजिली बन जाएगा सॉल्यूशन। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन नंबर में क्या करना है, कैलकुलेशन करना है किस चीज़ की, ग्रॉस प्रॉफिट की। चलिए यहाँ पे कुछ तो आया अलग, अभी तक तो स्टॉक टर्नओवर रेशियो ही निकाल रहे थे आप। यहाँ पे क्या है कि ग्रॉस प्रॉफिट हमें फाइंड आउट करना है, एवरेज स्टॉक दी हुई है, टर्नओवर रेशियो दिया हुआ है एट टाइम्स, और ये जो है कितना कह रहा है ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट जो है ऑन सेल पे ये गुड सोल्ड क्या है, फाइंड आउट प्रॉफिट, प्रॉफिट इसका फाइंड आउट करना है। चलिए इसका देख लेते हैं सोल्यूशन। ये हमारा ट्वेंटी सेवन नंबर का सोल्यूशन हुआ। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो स्टॉक टर्नओवर रेशियो की फॉर्मूला क्या होती है, cost of revenue from operation by average inventory, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे आपको रेशियो दिया हुआ है eight times, cost of revenue from operation हमें नहीं पता, एवरेज इन्वेंट्री जो है वो दिया हुआ है। तो यहाँ से आपका cost of revenue from operation निकल आएगा जब आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे three lakh and twenty thousand. अब ग्रॉस प्रॉफिट क्या है, तो बोल रहा है इसमें कि उसको जो है ना सेल क्या है किस चीज़ पे, ट्वेंटी परसेंट जो है वो प्रॉफिट पे सेल किया हुआ है। तो आप ये वाला फॉर्मूला डालोगे और बहुत डिफरेंस हो जाता है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है कि प्रॉफिट ऑन सेल बोला है, ठीक है, ये सब चीज़ें हमें ध्यान से देखना है। तो यहाँ पे हमारा फाइंड आउट हो जाएगा कि ग्रॉस प्रॉफिट कितना है। तो ये हमारा ट्वेंटी सेवन नंबर का सोल्यूशन हुआ। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखते हैं। अब क्या है टॉपिक जो है वो है calculation of opening and closing inventory, मतलब कि opening stock and closing stock हमें फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट से स्टार्ट करते हैं। Cost of revenue from operation जो है वो दिया हुआ है हमें three lakh, inventory turnover ratio दिया हुआ है। फाइंड आउट क्या करना है, opening inventory, if opening inventory is ten thousand less than the closing inventory. ये लाइन को अच्छे से पढ़ना है क्योंकि इसी से इक्वेशन बनेगा जिससे हमारा फाइंड आउट होगा वैल्यू। चलिए ट्वेंटी एट नंबर देखते हैं। ये हमारा ट्वेंटी एट नंबर का सोल्यूशन है। सबसे पहले आप एवरेज इन्वेंट्री निकाल लो। क्यों, अब देखो स्टॉक टर्नओवर रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है, cost of revenue from operation by क्या होता है, एवरेज इन्वेंट्री। तो यहाँ पे आपको ये वाला वैल्यू पता है six times, cost of revenue from operation पता है और आपको एवरेज इन्वेंट्री निकालनी है। तो इसको अगर आप क्रॉस मल्टीप्लाई करो, मतलब एवरेज इन्वेंट्री इधर जाएगा तो सिक्स तो इसके नीचे आ जाएगा और डिवाइड करोगे तो आपका एवरेज इन्वेंट्री निकल आएगा।
अब ओवरऑल एवरेज इन्वेंट्री तो पता है, लेकिन ये नहीं पता कि ओपनिंग इन्वेंट्री कितना है, क्लोजिंग इन्वेंट्री कितना है, लेकिन आपको इक्वेशन बनाना पड़ेगा। तो सपोज that कि अगर ओपनिंग इन्वेंट्री एक्स है तो क्लोजिंग इन्वेंट्री कितना हो जाएगा, एक्स प्लस टेन हो जाएगा। क्वेश्चन में नीचे बोला हुआ है कि ओपनिंग जो है वो क्लोजिंग के कंपेयर में कितना क्या है, तो इससे आपका इक्वेशन क्या बनेगा, एक्स जो कि ओपनिंग स्टॉक का है और क्लोजिंग का क्या है, एक्स प्लस टेन को जब आप टू से डिवाइड किए हो तभी तो आपका फिफ्टी थाउजेंड आया है, मतलब opening stock plus closing stock by two करते हो तभी तो आपका एवरेज इन्वेंट्री फाइंड आउट होता है। यहाँ से आपकी जो है एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर्टी फाइव थाउजेंड, तो वही आपकी ओपनिंग इन्वेंट्री हो गई। ठीक है, ये हमारा ट्वेंटी एट नंबर है। नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, यहाँ पे भी इंफॉर्मेशन दी गई है, opening stock and closing stock दोनों हमें फाइंड आउट करना है। ठीक है, अब टर्नओवर रेशियो भी दिया हुआ है, टोटल सेल भी दिया, सॉरी सेल भी दिया हुआ है, उसके बाद ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो जो है वो ट्वेंटी फाइव परसेंट दिया हुआ है। क्लोजिंग स्टॉक कह रहा है, ये इसी लाइन को अच्छे से पढ़ना है कि क्लोजिंग स्टॉक क्या है, ज़्यादा है कितना, फोर थाउजेंड, किस चीज़ से, ओपनिंग स्टॉक से। ठीक है, यही वाला लाइन से इक्वेशन हमारा बनने वाला है। चलिए इसका सोल्यूशन देखते हैं। तो ये हमारा ट्वेंटी नाइन नंबर हुआ। सबसे पहले क्या करना है, cost of revenue from operation find out करना है, जो कि यहाँ पे टू लाख दिया गया है और यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड। देखिए यही बात मैं आपको कह रही थी कि आपने जो ऊपर के कुछ क्वेश्चन देखे वहाँ पे क्या था कि ग्रॉस प्रॉफिट ट्वेंटी फाइव परसेंट हो या ट्वेंटी परसेंट हो, वो किस चीज़ पे था, on cost of goods sold या फिर किस चीज़ पे था, ऑन रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। तो वहाँ क्या करना होता है, जो जैसे कि ट्वेंटी फाइव परसेंट था तो ट्वेंटी फाइव लिखा और नीचे में आपने वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव लिखा, मतलब कि हंड्रेड प्लस जो प्रॉफिट का है परसेंटेज उसको ऐड करके। लेकिन जब सिर्फ नॉर्मल लिखते हैं कि ग्रॉस प्रॉफिट, तो आप क्या करते हो, बस ट्वेंटी फाइव नीचे हंड्रेड, जैसे ट्वेंटी फाइव परसेंट इस क्वेश्चन में बोला और ये नहीं बोला है कि कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू या कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड पे नॉर्मल ग्रॉस प्रॉफिट दिया है ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो आप twenty five by hundred into जितना ये टू लाख है उसकी वैल्यू लिखो, आपका फाइंड आउट होगा यहाँ पे। ठीक है, यहाँ से cost of revenue from operation निकल आएगा, एवरेज स्टॉक निकल गया आपका। अब देखिए एवरेज स्टॉक आपने निकाल लिया, अब क्या है, ओपनिंग स्टॉक को अगर आप एक्स मांगते हो तो क्लोजिंग स्टॉक क्या होगा, एक्स प्लस फोर थाउजेंड होगा ना। चलिए यहाँ से क्वेश्चन बनेगा x plus x plus four thousand by two, यानी opening stock plus closing stock by two is equal to क्या आता है, आपका एवरेज स्टॉक आता है। यहाँ से एक्स की वैल्यू आपकी ट्वेंटी एट थाउजेंड आ जाएगी। तो एक्स आपने क्या माना है, ओपनिंग स्टॉक, तो ओपनिंग स्टॉक अगर आपकी ट्वेंटी एट थाउजेंड आ रही है तो क्लोजिंग स्टॉक क्या होगा, ट्वेंटी एट थाउजेंड में प्लस फोर थाउजेंड कर दो, क्योंकि बोल रहा है ना क्लोजिंग स्टॉक फोर थाउजेंड ज़्यादा है, तो ये दोनों वैल्यू आपकी आ जाएगी। ये हमारा ट्वेंटी नाइन नंबर है। कह रही हूँ इस वाले क्वेश्चन में आपको बस अच्छे से लास्ट वाली लाइन को पढ़नी है कि कैसे कंपेयर किया है opening stock and closing stock को। Next thirty number question, क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए, यहाँ पे थ्री लाख दिया हुआ है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है, इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो दिया हुआ है eight times, stock at the beginning is two times more than the stock at the end. अब देखिए बिगिनिंग स्टॉक दिया, इसका मतलब क्या, ये ओपनिंग स्टॉक हुआ। क्लोजिंग स्टॉक जो है, स्टॉक एट द एंड मतलब क्या हुआ, क्लोजिंग स्टॉक हुआ। हमें वैल्यू कैलकुलेट करनी है ओपनिंग एंड क्लोजिंग स्टॉक की। इसकी आंसर हालांकि बुक में गलत दिया हुआ है। ओपनिंग स्टॉक की जो वैल्यू है वो फिफ्टी थाउजेंड आएगी एंड क्लोजिंग स्टॉक की जो वैल्यू है वो एक्चुअल में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आएगी, ठीक है। अगर आपके बुक में ये वाली आंसर है तो ठीक है, अगर आपके बुक में गलत है, जैसे कि इस बुक में दिया था ओपनिंग स्टॉक की वैल्यू fifty six thousand two hundred fifty और क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू दी थी eighteen thousand seven hundred fifty, जो कि गलत है, रियल में होगा fifty thousand and twenty five thousand. चलिए इसका सोल्यूशन देखते हैं। ये हमारा थर्टी नंबर हुआ। एवरेज इन्वेंट्री फाइंड आउट करो जो कि आएगी thirty seven thousand and five hundred. तो क्लोजिंग स्टॉक अगर एक्स है तो ओपनिंग स्टॉक कितना हो जा रहा है, टू एक्स हो जाएगा। चलिए देखिए x plus two x by two, मतलब कि आप एवरेज निकाल रहे हो तो जिसकी वैल्यू आपको पता है thirty seven thousand and five hundred. यहाँ से आपकी एक्स की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी जो कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आएगा। तो क्लोजिंग स्टॉक कितना हो जाएगा, twenty five thousand and opening stock कितनी हो जाएगी, फिफ्टी थाउजेंड। चलिए ये हमारा थर्टी नंबर का सोल्यूशन है। बहुत ईजी है, एक ही जैसे क्वेश्चन सारे होते हैं, एक स्टार्ट होता है तो तीन चार क्वेश्चन तो बिल्कुल वैसे ही होते हैं, तो बस आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी वन नंबर। थर्टी वन की टॉपिक आई डेटर्स टर्नओवर रेशियो। अब हमें क्या निकालना है, डेटर्स टर्नओवर रेशियो निकालना है, कैलकुलेट करना है आपको। सारी फिगर दी गई है कि total sale for the year, cash sale कितना है, सेल्स रिटर्न कितना है out of credit sale, sundry debtor की opening balance and closing balance दी गई है। चलिए इसका भी सोल्यूशन देखते हैं। तो देखिए इसमें क्या है ना, डेटर्स टर्नओवर रेशियो निकालना है जिसका फॉर्मूला होता है net credit sale by average debtor, ठीक है। तो ये दोनों हमें पता तो होना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले नेट क्रेडिट सेल निकालते हैं जिसका क्या होता है formula, total sale minus cash sale minus sales return. तो टोटल सेल तो आपको दिया हुआ है और कैश सेल जो है वो ट्वेंटी परसेंट या जो भी करके आपको दिया है ना, वो आप जब निकालोगे तो आपका थर्टी फाइव थाउजेंड आएगा और जो सेल्स रिटर्न है वो देखो आप टेन थाउजेंड है। तो ये काम करोगे तो आपका नेट क्रेडिट सेल निकल आएगा one lakh and thirty thousand. और एवरेज डेटर मतलब क्या है, जो ओपनिंग एंड क्लोजिंग वैल्यू दी है डेटर की उसको ऐड करके टू से डिवाइड करो, आपकी एवरेज डेटर फाइंड आउट हो जाएगी टेन थाउजेंड। अब दोनों चीज़ आपके पास है। डेटर्स टर्न ओवर रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है, net credit sale by average debtor. तो नेट क्रेडिट सेल आपके पास वन लाख थर्टी थाउजेंड है और एवरेज डेटर आपके पास टेन थाउजेंड है। डिवाइड कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ये हमारा थर्टी वन नंबर का सोल्यूशन है। आई होप कि आपको यहाँ तक में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर प्रॉब्लम होती है तो आप मेरे से कमेंट में पूछ सकते हो। आज हमने question number twenty four to thirty one देखा। आई होप कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। That's all for today. Please like this video, also subscribe my channel. Thanks for watching the video.